दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 2023-24 का हाउस वेरिफिकेशन लिस्ट यहाँ पर निकल कर आ चुका है। इस लिस्ट में आप लोग ए टू जेड डिटेल्स देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आप लोग बेनिफिशरी का नाम देख सकते हैं, बेनिफिशरी का फादर्स नेम देख सकते हैं और यहाँ पर आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप लोग फाइनेंशियल ईयर देख सकते हैं 2023-24। यहाँ पर आप लोग ए टू जेड डिटेल्स देख सकते हैं, जिसमें दोस्तों आप लोग लिस्ट को निकाल सकते हैं कितने लाभार्थियों को वेरिफिकेशन कर दिया गया है और जिन सभी लाभार्थियों का वेरिफिकेशन हो चुका है उन सभी लाभार्थियों को दोस्तों पहली किस्त का पैसा ट्रांसफर किया जाएगा, जो कि दोस्तों वेरिफिकेशन होना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को ए टू जेड डिटेल्स बताऊंगा, जिसमें दोस्तों किस प्रकार से हाउस वेरिफिकेशन किया जा रहा है और आप हाउस वेरिफिकेशन लिस्ट को किस प्रकार से निकाल सकते हैं, जिसमें दोस्तों किन के राज्य के अंतर्गत हाउस वेरिफिकेशन किया जा रहा है, किन के लाभार्थियों को किया जा रहा है, आप ए टू जेड डिटेल्स कैसे निकाल सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा। तो दोस्तों इसके लिए आप लोग को इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, तभी जाकर आप लोग ए टू जेड डिटेल्स जान सकते हैं। तो आइए फटाफट जान लेते हैं। तो दोस्तों इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग को इस वेबसाइट पर आना होगा, Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के ऑफिशियल वेबसाइट पर। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। वहां से दोस्तों आप क्लिक करके आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ जाएं। इस वेबसाइट पर आने के बाद थ्री लाइन के ऑप्शन पर आप लोग को क्लिक करना है, आवास शॉप वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है, रिपोर्ट वाला ऑप्शन पर आप लोग को आ जाना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एस सेक्शन मिलेगा, जिसमें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बेनिफिशरी डिटेल्स फॉर वेरिफिकेशन, जो कि दोस्तों आप लोग को वेरिफिकेशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं, यहाँ से आप लोग ए टू जेड डिटेल जानकारी पा सकते हैं, जिसमें दोस्तों किन किन लाभार्थियों को वेरिफिकेशन कर दिया गया है और किन किन लाभार्थियों को दोस्तों रिजेक्ट कर दिया गया है। यहाँ से आप लोग ए टू जेड डिटेल जान सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को ऑल स्टेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से अपना स्टेट को आप लोग को सबसे पहले सिलेक्ट करना है। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद नीचे आप लोग को सिलेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन पर क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करें। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपना ब्लॉक को सिलेक्ट करें। ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर अपना ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करें। ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके 2023-24 को आप लोग को सिलेक्ट करना है। 2023-24 सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण को आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है। नीचे आप लोग को एक कैप्चर कोड मिलेगा। कैप्चर कोड में माइनस प्लस जो भी रहेगा इसे आप लोग को सॉल्व करना है इस बॉक्स पर, और नीचे आप लोग को सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर लिस्ट निकल कर आ जाएगा, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिस्ट निकल कर आ चुका है, जिसमें यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बेनिफिशरी का नाम देखने को मिलेगा, बेनिफिशरी का फादर्स नेम देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2023-24, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप लोग डिटेल्स को निकाल सकते हैं। अपने ग्राम पंचायत का दोस्तों लिस्ट को निकाल सकते हैं, जिसमें दोस्तों यहाँ पर बेनिफिशरी का नाम दिया हुआ है और दोस्तों बेनिफिशरी का फादर्स नेम भी दिया हुआ है, जो कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग ए टू जेड डिटेल्स जान सकते हैं, जिसमें दोस्तों आप लोग रजिस्ट्रेशन नंबर को ट्रैक भी कर सकते हैं, जो कि दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ से दोस्तों अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को पता कर सकते हैं और इसके बाद आप लोग ट्रैक कर सकते हैं, जिसमें दोस्तों किन किन लाभार्थियों को वेरिफिकेशन कर दिया गया है, किन किन ग्राम पंचायत के अंतर्गत वेरिफिकेशन अप्रूवल हो चुका है, जिन सभी लाभार्थियों को अब पहली किस्त का पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।